दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहली खबर, लालू की बढ़ सकती है मुश्किलें। 15 फरवरी को आएगा चारा घोटाला का सबसे बड़े मामले का फैसला। लालू समेत 102 आरोपियों को हाजिर होने का आदेश। जी हां, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ सकती है। चारा घोटाला के सबसे बड़े मामले आरसीए चार सौ चौहत्तर ए नाइन्टी सिक्स में 15 फरवरी को फैसला आएगा। शनिवार को सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत ने मामले के अंतिम आरोपी की ओर से बहस पूरी होने के बाद फैसले की तारीख निर्धारित की है। 15 फरवरी को लालू प्रसाद समेत 102 आरोपियों की व्यक्तिगत रूप से अदालत में उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी मामले में लालू प्रसाद समेत 102 लोग ट्रायल फेस कर रहे हैं। हालांकि आरोपियों की ओर से बहस पूरी होने के बाद भी दो तीन आरोपियों की मौत भी हो चुकी है, लेकिन आरोपियों की ओर से मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं दिए जाने के कारण इसका नाम नहीं काटा गया है। अगली बड़ी खबर, एमएलसी चुनाव में एनडीए ने मांझी सहनी को किया साफ, बीजेपी को 12, जेडीयू को 11, पारस को बीजेपी ने दी वैशाली की सीट। जी हां, बिहार विधान परिषद चुनाव को लेकर एनडीए में चल रही खींचतान कल खत्म हो गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एनडीए की ओर से सीटों का ऐलान किया गया। इसमें बीजेपी को 12, जेडीयू को 11 और एक सीट राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी को दी गई है। तो वहीं अगली बड़ी खबर, एमएलसी चुनाव में एनडीए की सीट बंटवारे के बाद घमासान। मुकेश सहनी ने कहा सभी सीटों पर अकेले लड़ेंगे चुनाव, मांझी ने किया सरेंडर। जी हाँ, बिहार में विधान परिषद के 24 सीटों पर होने जा रहे चुनाव को लेकर जेडीयू बीजेपी ने सीटें का बंटवारा कर लिया है। सीट बंटवारे का ऐलान करते समय बीजेपी और जेडीयू ने कहा कि वे मुकेश सहनी और जीतनराम मांझी की पार्टी के लिए एक भी सीट नहीं छोड़ रहे हैं, लेकिन उन्हें समझा लेंगे, विश्वास में ले लेंगे। दो घंटे बाद ही बीजेपी जेडीयू का विश्वास टूट गया। मुकेश सहनी की पार्टी ने बिहार की सभी सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। हालांकि मांझी की पार्टी सरेंडर करने के मुद्दा में दिख रही है। आपको बता दें कि मुकेश सहनी की पार्टी ने एनडीए में सीट बंटवारे के दो घंटे बाद ही बयान जारी किया है। बीजेपी से सवाल पूछा, सहयोगी पार्टी को फैसला लेने से पहले विश्वास में लिया जाता है या फिर फैसला लेकर विश्वास में लिया जाता है। वीआईपी के प्रवक्ता देव ज्योति ने कहा कि उनकी पार्टी किसी विश्वास में आने वाली नहीं है। वह बिहार में एमएलसी की सभी 24 सीटों पर मजबूती से अपना उम्मीदवार खड़ा करेगी। वीआईपी पार्टी ने कहा कि बीजेपी को एमएलसी चुनाव में सीट बंटवारे से पहले निषाद आरक्षण पर जवाब देना चाहिए।
तो वहीं अगली बड़ी खबर, एमएलसी चुनाव को लेकर तेजस्वी यादव का बड़ा ऐलान, कांग्रेस से समझौता नहीं होगा, राजद ने उम्मीदवार तय कर लिए हैं, लेफ्ट पार्टियों से सहमति। जी हाँ, बिहार में 24 सीटों पर होने जा रहे एमएलसी चुनाव को लेकर तेजस्वी यादव का बड़ा बयान आ गया है। तेजस्वी यादव ने साफ साफ कह दिया कि उनकी पार्टी बिहार में कांग्रेस से समझौता नहीं करने जा रही है। तेजस्वी ने कहा कि राजद में केंद्र की पॉलिटिक्स में कांग्रेस को समर्थन दे रखा है। एमएलसी चुनाव में राजद का लेफ्ट पार्टियों के साथ सहमति बना ली है। दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए तेजस्वी यादव ने कहा कि बिहार में 24 सीटों पर होने वाले एमएलसी चुनाव के लिए राजद ने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। उनकी पार्टी के प्रत्याशी क्षेत्र में जाकर वोटर से संपर्क भी कर रहे हैं। इस चुनाव में कांग्रेस से तालमेल नहीं होगा, हालांकि लेफ्ट पार्टियों से बात हो गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अगले दो दिन तक रहेगा कोल्ड वेव, 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी पछुआ हवा, सभी जिलों में और बढ़ सकती है ठंड। जी हां, बिहार में अगले दो दिनों तक कोल्ड डे का अलर्ट जारी है। मौसम विभाग ने राज्य के सभी अड़तीस जिलों में कोल्ड डे को लेकर बचाव की अपील की है। इस दौरान दो दिन तक राज्य के सभी जिलों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाया रहेगा। पहाड़ों से आने वाली तेज ठंडी हवाएं बिहार में कनकनी बढ़ाने का काम कर रही है। मौसम विभाग का कहना है कि बिहार में उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव सतह से डेढ़ किलोमीटर ऊपर तक हो रहा है। उत्तर पछुआ की रफ्तार आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे की है। ठंड भरी हवा के प्रभाव से पूरे राज्य में अगले दो दिनों तक शीत लहर जैसी स्थिति होने की संभावना है। साथ ही मौसम विभाग का कहना है कि राज्य में अगले पाँच दिनों तक मौसम शुष्क बना रहेगा। अगली बड़ी खबर, अब एएनएम और आशा को बिहार सरकार देगी इंसेंटिव, प्राइवेट सेक्टर की तरह मिलेगा परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव, कोरोना में बेहतर काम करने वालों का होगा चयन। जी हां, बिहार सरकार प्राइवेट सेक्टर की तरह अब एएनएम और आशा को टीम बेस्ड इंसेंटिव देने का प्लान कर रही है। कोरोना काल में बेहतर काम करने वालों को यह राशि दी जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना की दूसरी लहर में भी ऐसे ही इंसेंटिव का आदेश दिया था, लेकिन डेटा ऑपरेटरों के साथ अन्य कर्मचारी को भी अभी तक वेतन के अतिरिक्त कोई भी राशि नहीं दी गई है। अगली बड़ी खबर, प्राइवेट स्कूल की तरह किसान आंदोलन जैसे प्रदर्शन की चेतावनी। एसोसिएशन ने कहा 6 फरवरी से नहीं खुले प्राइवेट स्कूल तो करेंगे बड़ा आंदोलन। जी हां, कोरोना के खतरे को लेकर बिहार सरकार ने शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का आदेश दिया है। सरकार का आदेश 5 फरवरी तक के लिए प्रभावी होगा। सरकार का नया आदेश क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक के बाद आएगा, लेकिन अब स्कूल खोलने को लेकर आंदोलन की तैयारी चल रही है। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने 6 फरवरी से स्कूल नहीं खोले जाने पर आंदोलन की चेतावनी दी है। बिहार के सभी जिलों में आंदोलन को लेकर रणनीति बनाई जा रही है। किसान आंदोलन की तरह बिहार में शिक्षक आंदोलन की रणनीति बनाई जा रही है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में यदि आपको मिल रहा है कम राशन तो इस नंबर पर तुरंत करें शिकायत। जी हाँ, राशन कार्ड ऐसा एक दस्तावेज है जिसके जरिए आपको सस्ते में राशन मिल जाता है, लेकिन अक्सर देखने को मिलता है कि राशन कार्ड धारकों को डीलर राशन देने में आनाकानी करते हैं। ऐसी स्थिति में आपके पास जो भी उतने में संतोष करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं होता है। यदि डीलर से आप इस संबंध में कुछ पूछते हैं तो गोलमोल जवाब देकर वो आपको वापस कर देता है। यदि आप आपको डीलर कम राशन देता है तो इसकी तुरंत शिकायत कर सकते हैं। केंद्र सरकार की ओर से राज्य के हिसाब से हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया गया है। आप इन नंबर पर कॉल करके डीलर के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। बिहार के लोग one eight double zero three four five six one nine four पर कॉल करके राशन कार्ड से जुड़ी कोई भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में एक प्रतिशत से नीचे आया कोरोना का पॉजिटिविटी रेट, राज्य में मिले तेरह सौ दो नए संक्रमित। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर के पीक आने के बाद राज्य में पिछले 24 घंटे में पॉजिटिविटी रेट अब एक प्रतिशत से नीचे आ गई है। राज्य का पॉजिटिविटी रेट अब जीरो दशमलव पचासी प्रतिशत हो गया है। राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान तेरह सौ दो नए संक्रमित पाया गया है। इस दौरान पच्चीस सौ सतहत्तर संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। वहीं राज्य में अब सात हजार सात सौ बारह एक्टिव केस रह गए हैं। संक्रमण की जांच के लिए राज्य भर में कुल एक लाख तिरपन हजार तीन सौ दस सैंपलों की जांच की गई। कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत पिछले 24 घंटे में राज्य में तीन लाख छप्पन हजार से अधिक लोगों को टीका दिया गया। अगली बड़ी खबर, बिहार में 6 से 12 तक की पढ़ाई के लिए 24 घंटे एक्सपर्ट टीचरों की सुविधा, बच्चों को मिलेगी खास सुविधाएं। जी हाँ, बिहार में कक्षा 6 से 12 तक के स्कूलों बच्चों के लिए पढ़ाई के लिए 24 घंटे एक्सपर्ट टीचर की सुविधा रहेगी। फिलो ऐप के जरिए यह सुविधा दी जाएगी। इस संदर्भ में माध्यमिक शिक्षा विभाग और फिलो एडुकेट प्राइवेट लिमिटेड के बीच एक करार किया गया है। फिलो ऐप यह एक सुविधा एकदम मुफ्त में दे रहा है। स्कूली बच्चे को ऐप स्मार्टफोन में डाउनलोड करना होगा। माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को अवगत करा दिया गया है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार के मुताबिक फिलो ऐप के जरिए स्कूली बच्चों को बोर्ड परीक्षा, नीट जी, एनटीएस आदि की परीक्षाओं की तैयारी भी कराई जाएगी। अगली बड़ी खबर, किशोरों के टीकाकरण में देश में बिहार दूसरे स्थान पर, बोर्ड परीक्षा से पहले वैक्सीनेशन का लक्ष्य होगा पूरा। जी हाँ, बिहार में अब तक अड़तीस लाख उनतीस हजार आठ सौ एक किशोरों को कोरोना का टीका दिया जा चुका है, जो पूरे देश में किशोरों के टीकाकरण में बिहार दूसरे स्थान पर है। किशोरों के टीकाकरण में देश में पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है। यहाँ अब तक सतासी लाख बीस हजार चार सौ चार किशोरों को टीका लगाया जा चुका है।
इसके तहत अब तक पैंतालीस फ़ीसदी किशोरों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। वहीं छत्तीस लाख उनचालीस हज़ार तीन सौ उनतीस टीका का डोज लगाकर मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। अगली बड़ी खबर, स्वच्छ बिहार के तहत अब स्कूल में होगी सफ़ाई की पढ़ाई, सिलेबस में जुड़े नए चैप्टर। जी हाँ, बिहार में स्कूल में अब हाइजीन व सैनिटेशन की पढ़ाई होगी। पीने के पानी की सफ़ाई को अब स्कूली बच्चे अपने शिक्षक से जान पाएँगे। कोविड 19 संक्रमण को देखते हुए एनसीईआरटी ने कक्षा तीन से बारहवीं तक के कक्षा के लिए नया चैप्टर जोड़ा है। नए सत्र से इसकी पढ़ाई शुरू की जाएगी। किसी कक्षा में कौन सा चैप्टर होगा, इसकी भी जानकारी एनसीईआरटी द्वारा दी गई है। एनसीईआरटी द्वारा छठी से बारहवीं तक की कक्षा में अलग अलग चैप्टर हाइजीन और सैनिटेशन को लेकर दिया गया है। इसके अलावा हेल्थ और फ़िज़िकल एजुकेशन में कक्षा एक से दसवीं तक के चैप्टर में जोड़ा गया है। अगली बड़ी खबर, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, सीएम राहत कोष से सैंतीस सौ चार कोरोना मृतकों के आश्रितों को दिए जाएँगे चार चार लाख रुपए। जी हाँ, कोरोना से मृत्यु होने पर मृतक के आश्रितों को मुख्यमंत्री राहत कोष से चार चार लाख की राशि की मदद की जा रही है। इसके तहत अब तक सैंतीस सौ चार मृतकों के आश्रितों को चार चार लाख की दर से कुल एक सौ अड़तालीस करोड़ दस लाख कोष से जारी किए जा चुके हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुए सीएम राहत कोष से न्यासी परिषद की इक्कीसवीं बैठक में यह जानकारी दी गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा में राज्य के चौदह सौ इकहत्तर में नौ सौ अट्ठासी केंद्रों पर कक्षाएं पढ़ेगी कम। जी हाँ, इस बार इंटर परीक्षा कक्षा के अलावा बरामदे में भी होगी। कोरोना गाइडलाइन के अनुसार स्कूलों के पास कक्षाएं कम पड़ रही है, ऐसे में बरामदे में भी परीक्षार्थियों को बैठने की व्यवस्था की जा रही है। लगभग हर जिले में कक्षा की कमी है। इंटर परीक्षा के लिए राज्य भर में चौदह सौ इकहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इनमें नौ सौ अट्ठासी केंद्र ऐसे हैं जहां कुल परीक्षार्थियों की अपेक्षा कक्षाएं कम पड़ेगी। ऐसे में इन केंद्रों पर बरामदे में भी परीक्षा लेने की तैयारी केंद्राधीक्षकों के द्वारा की जा रही है। ज्ञात हो कि कोरोना गाइडलाइन के अनुसार एक बेंच पर सिर्फ दो छात्रों को बैठाना है, वहीं उस बेंच के पीछे वाले बेंच पर सिर्फ एक छात्र बैठेगा। यह क्रम पूरे कक्षा में लागू होगा। ऐसे में जहां एक कक्षा में 50 से 60 परीक्षार्थियों को बैठाया जाता था, वहीं इस बार 20 से 26 परीक्षार्थी ही बैठ पाएंगे। और अंत की बड़ी खबर, बांग्लादेश को हरा सेमीफाइनल में पहुंचा भारत, ऑस्ट्रेलिया से हो गए फाइनल में पहुंचने की जंग। जी हाँ, टीम इंडिया ने पिछले अंडर 19 वर्ल्ड कप फाइनल का बदला लेते हुए बांग्लादेश के खिलाफ पांच विकेट से जीत दर्ज कर सेमीफाइनल का टिकट कटा लिया है। सेमीफाइनल में टीम इंडिया का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से होना है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सेमीफाइनल मैच 2 फरवरी को खेला जाना है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि इस बार अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप का फाइनल कौन सी टीम जीतेगी? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।